देखिए आवाज आ रही है बच्चों, चेक करें एक बार सब बच्चे, आवाज आ रही है? Good morning, good morning, good morning सभी बच्चों को गुड मॉर्निंग। चलिए आज ये फटाफट स्टार्ट करते हैं जबरदस्त सेशन। एक बार कमेंट कर दें प्यारे बच्चों, सब बच्चों को आवाज आ रही है? आ रही है आवाज? चलिए शुरू कर दें। So good morning to all of you. My name is Ravi Rathore. I welcome you all on wifistudy by Unacademy. प्यारे बच्चों, आ, मैं ऐसी होप करता हूं कि आप सभी लोग सेफ हैं, सिक्योर हैं, आपके परिवार के सभी लोग ठीक ठाक हैं। त्योहारों का टाइम आ गया है, ठीक है। पीछे दो तीन दिन अब हमारी क्लासेस नहीं हुई प्यारे बच्चों, मुझे जाना पड़ा आ, कुछ अनअकैडमी शूट के लिए, कहीं मुझे जाना था, मुझे भेजा गया तो मुझे वहां पर जाना पड़ा, तो इसलिए हमारी क्लासेस मिस हो गई। लेकिन आज से हम जबरदस्त सेशन दोबारा से स्टार्ट कर रहे हैं प्यारे बच्चों। सुबह छह बजे हम सिर्फ शो का नाम चेंज किया, Vocabmania बिल्कुल चल रहा है जबरदस्त तरीके से, सब कुछ यहाँ पर हम लोग करेंगे। Synonyms, antonyms, one words, idioms, phrasal verbs, है ना, spellings, RCs, cloze test, parajumbles, सब कुछ हम लोग यहाँ पर करेंगे, ठीक है। इसके अलावा रात को 10 बजे यहां पर स्टार्ट कर दिया है, यानी wifistudy पर। देखिए मैं समझाता हूं सारा। सुबह चल रहा है Vocabmania, मैडनेस ऑफ वोकैब, क्या क्या मिलने वाला है इसमें हमें। अच्छा, first of all I will introduce myself. My name is Ravi Singh. I am M in English. I am teaching here SSC and railway exams, and I have mentored hundreds of students preparing for different exams such as SSC, banking, UPSC, CAT, CLAT, IELTS, Defense, JEE, AE, GATE, इन सब एग्जाम के लगभग सारे एग्जाम्स के लिए मैंने पढ़ाया है प्यारे बच्चों, ठीक है। 10 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है मुझे। लगभग 2010 में मैंने क्लासेस स्टार्ट की थी और ये class सुबह छः बजे हो रही है। इसमें हम सारा vocab, RC, cloze test, parajumbles ये सारा कवर करेंगे। सारे एग्जाम्स के लिए बहुत बहुत जरूरी होती है प्यारे बच्चों की class. इसके बाद zero to hero foundation batch, ये बैच रात को 10 बजे wifistudy पर अब Zero to hero foundation batch जो है प्यारे बच्चों, अब ये रात को 10 बजे हर रोज बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करेंगे ग्रामर को नेक्स्ट ईयर के लिए, ठीक है, wifistudy पर प्यारे बच्चों, wifistudy पर। इसके अलावा 1000 मोस्ट इंपॉर्टेंट जो ये क्वेश्चन की सीरीज है, इसको अब हम, हम लोग करेंगे प्यारे बच्चों, इसको कहां पर करेंगे हम लोग, ssc गुरु चैनल पर। अब ये ssc गुरु चैनल पर होगा प्यारे बच्चों। टाइमिंग वही रहेगी, सात बजे, सात बजे करेंगे, ssc गुरु चैनल पर होगा। तो इस तरीके से चलेगा सारा का सारा। सुबह छह बजे अभी हम कर रहे हैं यहाँ पर Vocabmania विच इज, और शाम को सात बजे, देखिए शाम को सात बजे ssc गुरु चैनल पर 1000 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज, और 10 बजे रात को zero to hero foundation batch जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट class होने वाली है wifistudy चैनल पर। तो ये तीनों के तीनों सेशन आप मेरे साथ लगा सकते हैं प्यारे बच्चों, टाइमिंग नोट कर लीजिए। इसके अलावा अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर जबरदस्त सेशन चल रहे हैं। रात को 9 बजे यहाँ पर class प्यारे बच्चों मैं लगाऊंगा, 9 बजे या फिर आठ सवा आठ बजे बता देंगे आपको, आठ या सवा आठ बजे class होगी प्यारे बच्चों ग्रामर सीरीज की। अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर जिसने भी अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया प्यारे बच्चों, सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत ही जबरदस्त कंटेंट वहां पर आपको मिलेगा, जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अच्छा, आ, ये नए बैच आ रहे हैं प्यारे बच्चों थर्ड नवंबर से, इनका फायदा उठाइए अनअकैडमी प्लस पर। आ, इस तरीके से थर्ड नवंबर से नए बैचेस आ रहे हैं। एडिशनल डिस्काउंट अभी भी चल रहा है प्यारे बच्चों, एक साल पर चार महीने और दो साल पर आठ महीने। कोड ध्यान रखना है आप लोगों को, मेरा नाम है रवि, रवि लगाकर जीरो वन अप्लाई करना होता है आपको रेफरल कोड में, और आपको जबरदस्त डिस्काउंट मिलता है प्यारे बच्चों। एक साल पर चार महीने और दो साल पर आठ महीने चल रहा है। ssc कॉम्बैट हर संडे को बारह बजे हो रहा है, हर संडे को बारह बजे प्यारे बच्चों चल रहा है जबरदस्त तरीके से। अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लीजिए, Ravi Singh को वहां सर्च करके फॉलो कर लीजिए, आपको मेरा प्लस कोर्स मिल जाएगा। प्लस कोर्स के बहुत सारे फायदे होते हैं प्यारे बच्चों, लाइव क्लासेस होती हैं, वीकली टेस्ट होते हैं, सारा का सारा स्ट्रक्चर्ड कोर्स होता है, यानी प्री डिफाइंड होता है, पहले से पता होता है कब कहां पर क्या class होगी। अनलिमिटेड एक्सेस मिलता है, ठीक है, जितनी भी क्लासेस है उनका रिकॉर्डेड और लाइव अनलिमिटेड एक्सेस मिलता है। इंडिया के सारे टॉप मोस्ट टीचर अनअकैडमी पर पढ़ा रहे हैं प्यारे बच्चे। पर्सनल गाइडेंस मिलता है, स्टडी प्लानर है, टेस्ट, टेस्ट का एनालिसिस है, एक्सपर्ट्स की गाइडलाइन मिलती है, स्टडी मटेरियल मिलता है। तो ये सारे के सारे फायदे हैं अनअकैडमी प्लस के प्यारे बच्चों। तो जरूर जरूर अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन आप लोग ले लें। कोड मैंने आपको बता दिया रेफरल कोड में रवि जीरो वन, ये कोड लगा देंगे प्यारे बच्चों, रवि जीरो वन कोड लगा देंगे। दो साल वाले में सबसे ज्यादा फायदा होता है, सात हजार आठ सौ का कोर्स आपको दो साल के लिए प्राइस है, उस पर जब कोड लगा देंगे तो लगभग आठ सौ रुपए कम हो जाएंगे। आठ सौ रुपए कम हो जाने के बाद सात सौ, सात हजार आस-, सात हजार रुपए के आसपास का पड़ जाएगा, टू हंड्रेड नाइन्टी फाइव रुपीज, यानी तीन सौ रुपए से भी कम का पड़ेगा, टू हंड्रेड नाइन्टी फाइव रुपीज, यानी तीन सौ रुपए से भी कम का पर मंथ में आप इंडिया के सारे टॉप मोस्ट टीचर से पढ़ सकते हैं। चलिए आइए अब शुरू करें, शुरू करें। कोड लगाने के बाद आपको टू हंड्रेड नाइन्टी थ्री रुपीज पड़ रहा है सिर्फ। चलिए स्टार्ट करते हैं। रवि जीरो वन कोड पूरे के पूरे अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर काम करता है प्यारे बच्चों। कहीं भी किसी भी कोर्स के लिए आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलना ही मिलना है। रिपोर्ट एंड विन, ये नया, अ, बच्चे एक इनिशिएट हु-, अ, इनिशिएटिव हुआ है। अ, इनअप्रोप्रिएट कंटेंट आपको कहीं पर मिलता है, किसी वीडियो को आपको कोई इनअप्रोप्रिएट लगता है तो आप, अ, डिस्क्रिप्शन में फॉर्म पड़ा है, डिस्क्रिप्शन लिंक में प्यारे बच्चों उसको भरकर आप रिपोर्ट कर सकते हैं और आप इनाम जीत सकते हैं। चलिए आइए अब शुरू करते हैं फटाफट, सब बच्चे तैयार हो जाएं, शुरू करें एक बार फटाफट। सब बच्चे सेशन को दोस्तों लाइक कर दें, सेशन को शेयर कर दें प्यारे बच्चों, है ना। बिल्कुल उसी धमाल से, उसी जोश से, उसी जुनून से सुबह सुबह पढ़ना है। सुबह का पढ़ा हुआ कभी नहीं भूलता, ठीक है। चलिए आइए शुरू कर दें। तो देखिए यहां पर क्या कह रहा है, आर ग्रेटेस्ट वीकनेस। ग्रेटेस्ट का मतलब यहां पर क्या, सबसे बड़ी, जो हमारी सबसे बड़ी कमजोरी है, lies in giving up. Lies in giving up का मतलब क्या, जब हम किसी चीज को छोड़ देते हैं, सरेंडर कर देते हैं, हार मान लेते हैं। The most certain way to succeed, जो सबसे पक्का तरीका है, जो मोस्ट सर्टेन है वे टू सक्सीड, सक्सेस का, सफलता पाने का, is always to try just one more time. ठीक है, जब हम हार मान लेते हैं, ठीक है, देखो कितना बढ़िया लिखा हुआ है, our greatest weakness lies in giving up, जो हम छोड़ देते हैं कि नहीं अब नहीं होगा मेरे से, ठीक है। द मोस्ट सर्टेन वे, जो सबसे पक्का तरीका है, जो सबसे कारगर तरीका है टू सक्सीड, सफलता का, is always to try just one more time. बहुत बढ़िया, जबरदस्त लिखा हुआ है। Try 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 fail, try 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 fail, try try try, ठीक है, सक्सेस और जबरदस्त सक्सेस। तो हमें ट्राई करते रहना है प्यारे बच्चों। चलिए आइए शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं। पहला वर्ड आपके सामने स्क्रीन पर प्यारे बच्चों, नोट्स जरूर बनाना, वर्ड्स को लिख जरूर लेना, नोट्स जरूर बनाना, लिख जरूर लेना प्यारे बच्चों, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। Fatuous, F A T U O U S, fatuous. English language में कोई भी वर्ड जो ओ यू एस से खत्म होता है प्यारे बच्चों, वो क्या होता है, वो एडजेक्टिव होता है। कोई भी ऐसा वर्ड जो ओ यू एस से खत्म हुआ english लैंग्वेज का वर्ड है प्यारे बच्चों, तो वो एडजेक्टिव होता है। फैचुअस का मतलब होता है फुलिश, फैचुअस का मतलब है फुलिश, हिंदी में बोले तो मूर्ख, है ना, जिसको ज्यादा अकल नहीं है, जो मूर्ख है।
बहुत सारे इंपॉर्टेंट वर्ड बनते हैं प्यारे बच्चों यहाँ पर, और ये वर्ड बहुत बार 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 रिपीट होते हैं सब। देखिए स्टूपिड, मोरोनिक, मोरोन बोलते हैं, एसिनाइन बोलते हैं, डॉल्टिश बोलते हैं, half wit, nit wit, half wit, nit wit, है ना। निनकम पूप लिखा हुआ वहां पर नहीं लिखी, अच्छा वर्ड है निनकम पूप। नूडल, देखिए नूडल जो खाने वाले नूडल वही नूडल है ना। सो स्टूपिड हो गया। Good morning, good morning, good morning सभी प्यारे प्यारे बच्चों को गुड मॉर्निंग। अवनीश, ऋतु, विजेता, चंदन सिंह, सोनी, राठी सोनी, सिद्धांत गुप्ता, सब बच्चों को good morning, good morning, good morning भाई। आओ फटाफट आओ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात है। सब बच्चों को गुड मॉर्निंग, सब बच्चों को गुड मॉर्निंग। आवाज आ रही है ना? आवाज नहीं आ रही क्या? चलिए चलिए, बहुत बढ़िया। बच्चों आवाज नहीं आ रही क्या? आ रही आवाज। चलिए आइए। तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया वर्ड है ये वर्ड, बार बार एग्जाम में फंसते हैं। स्टूपिड है, मोरोन है, एसिनाइन है, डोल्टिस है, हाफ विट, स्टूपिड दो बार लिख गया, सिली है, रिडिकुलस है, इन इन वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, हाफ विट है, नेटविट है, निनकमपूप है, नूडल है, मूर्ख। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात है सूरज, बहुत बढ़िया, क्लियर है सर, थैंक यू विजेता बताने के लिए। तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया वर्ड है ये वर्ड, बार बार एग्जाम में फंसते हैं। आ रही आवाज, बहुत बढ़िया। So don't look fatuous, don't look fatuous which means foolish, मूर्ख की तरह मत दिखो, by asking the same question twice. कितना बढ़िया लिखा है, है ना। सिर्फ वर्ड अब हम क्या इस्तेमाल करते हैं, हम इस्तेमाल करते हैं स्टूपिड इस्तेमाल करते हैं, सिली इस्तेमाल करते हैं। Don't look fatuous, don't look silly, don't look stupid, don't look nincompoop, ऐसे वर्ड इस्तेमाल करने हैं। Noodle by asking the same question again. ठीक है, नोट, नोट कर लेंगे प्यारे बच्चों, एक भी वर्ड छोड़ना नहीं है। नेक्स्ट वाले पर चलते हैं।
कैसे बोलें इस वर्ड को? How to pronounce this word, कैसे बोला जाएगा ये वर्ड? तो this word is बॉइस्टीरियस। बोले, डरना नहीं है, रुकना नहीं है, थमना नहीं है। बॉइस्टीरियस बोलो, बोलोगे तो सीखोगे। बॉइस्टीरियस, ठीक है। लाउड एंड लाइवली, लाइवली का मतलब है एनर्जेटिक, ठीक है। लाउड है, एनर्जेटिक है, ठीक है। नॉइजी, एनर्जेटिक, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ये पिछले एग्जाम में ही आया हुआ है, ठीक है। अभी 2021 के जो एग्जाम हुए हैं उस सब में आए हैं ये वर्ड। वॉसीफेरस बोलेंगे, क्लैमरस वर्ड इंपॉर्टेंट है, exuberant, tumultuous, uproarious, unruly, rowdy Rathore, rowdy. All these words are very very important. बिल्कुल आज से स्टार्ट हुआ है, आज से स्टार्ट हुआ, बिल्कुल बिल्कुल मेरे दोस्तों। सब बच्चे सेशन को लाइक कर दो दोस्तों, सभी प्यारे बच्चे सेशन को लाइक करेंगे, सभी बच्चे सेशन को शेयर किया करो, है ना। Good morning, good morning Sai Prasad ji, good morning Chandan, good morning. चलो आओ। सो बॉइस्टीरियस वर्ड है जिसका मतलब loud and noisy, energetic, noisy है, एनर्जेटिक है। वॉसीफेरस बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, clamorous, exuberant, tumultuous, uproarious, unruly, rowdy, ठीक है। हल्ला गुल्ला वाला, बहुत जोश जुनून वाला, जैसे कोई पार्टी है, the party was completely boisterous. Boisterous मतलब कैसा, जबरदस्त हल्ला गुल्ला था, एनर्जी था, शोर शराबा हो रहा था बहुत ज्यादा, सो that is बॉइस्टीरियस, ठीक है, नोट कर लेंगे। देखिए लिंक बना दिया गया टंग ट्विस्टर की तरह ताकि आपके दिमाग से निकले ना। Boisterous, boys are boisterous, boys are boisterous, hundred percent word paper में आएगा, हंड्रेड परसेंट। बॉइस्टीरियस का मतलब हल्ला गुल्ला वाला, शोर शराबा जहां पर बहुत ज्यादा हो रहा है ना, हल्ला गुल्ला रिया, ठीक है। तो कोई पार्टी है या कोई इवेंट है जहां पर बहुत सारा शोर हो रहा है, बहुत सारा एनर्जी का एनर्जी दिखा रहे हैं लोग, noisy, energetic, vociferous, clamorous, exuberant, tumultuous, uproarious, unruly, rowdy, all these words are very very important, एक भी वर्ड छोड़ना नहीं है, ठीक है। चलिए अगले वाले पर चलते हैं। बहुत ही जबरदस्त वर्ड है प्यारे बच्चों आज के, सेरेब्रेट। एक, एक, एक वर्ड होता है सेरेबम, माइंड के अंदर होता है वो, माइंड को, ठीक है। सेरेब्रेट का मतलब होता है, साइंटिफिक अगर आप पढ़ेंगे, बायो वगैरह आप पढ़ते हैं, सेरेब्रेट वर्ब है जिसका मतलब है to give a serious thought, किसी चीज पर गहन विचार करना, मंथन करना, किसी चीज पर गहन विचार करना, मंथन करना। जब किसी चीज पर आप सीरियस थॉट करते हैं, क्या करना है क्या नहीं करना, किस रास्ते जाना है किस रास्ते नहीं जाना, ठीक है, क्या चुनना है क्या नहीं चुनना, ठीक है। सेरेब्रेट, सेरेब्रेट का मतलब देखिए इंपॉर्टेंट वर्ड है, न्यू वर्ड है, नोट करो।
100% फंसेगा एग्जाम में। To give a serious thought, किसी चीज पर बहुत ज्यादा विचार करना, मंथन करना, चिंतन करना। बार बार ये वर्ड पेपर में आ रहे हैं, ये वर्ड बार बार, ठीक है। कभी पॉन्डर आता है, कभी कॉगिटेट आता है, कभी रैकन आता है। रैकन करना, पॉन्डर करना, कॉगिटेट करना, म्यूज ओवर करना, च्यू ओवर करना, ठीक है। To think deeply, to think deeply किसी चीज पर, to give a serious thought, to give a serious thought, किसी चीज पर गहन विचार करना। नोट कर लेंगे, छोड़ेंगे नहीं एक भी वर्ड, एक भी वर्ड। जो भी बच्चा, देखिए सबसे बड़ी बात है सुबह से उठकर पढ़ना, दूसरा नोट्स जरूर बनाना। नोट्स नहीं बनाएंगे भाई तो फायदा नहीं होगा दोस्तों, नोट्स जरूर बनाने हैं। सब बच्चे सेशन को लाइक करेंगे दोस्तों। I cerebrated the whole night, पूरी रात उसने मंथन किया, विचार किया, चिंता की। I cerebrated the whole night but did not find any solution, लेकिन उसे कोई सॉल्यूशन नहीं मिला। I cerebrated, I thought the whole night, I pondered, I cogitated, I reckoned, पूरी रात उसने विचार विमर्श किया, ठीक है, मंथन किया, बट उससे कोई सॉल्यूशन नहीं मिला। इस तरीके से आपको न्यूज़पेपर्स में या फिर मैगजीन्स में या फिर स्टोरीज में, मूवीज में या फिर आपके आने वाले एग्जाम में, आरसीज में, Cloze Test में ऐसे वर्ड्स आपको परेशान करेंगे। सर मुझे Cloze Test में दिक्कत है, सर मुझे लिखने में दिक्कत है। किस कारण से प्यारे बच्चों? सिर्फ और सिर्फ हमारी वोकैब जो है जब काफी वीक होती है। तो नोट कर लेंगे, छोड़ेंगे नहीं। कॉगिटेट करना, पॉन्डर करना, सेलिब्रेट करना। चलिए अगले वाले पर आओ। गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग। चलिए अगला वर्ड देखिए, बहुत ही जबरदस्त वर्ड है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सोनम गुड मॉर्निंग। चलिए गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। सब बच्चे नोट्स बनाते रहेंगे। सभी बच्चे सेशन को लाइक कर दें दोस्तों। जैसे हमारा अर्थ वर्ड होता है ना, earth, E A R T H, earth, earth, earth से ये वर्ड बना है अर्दी, अर्दी। अब देखिए एक ही वर्ड के डिफरेंट मीनिंग होते हैं, अलग अलग तरीके के उसके यूसेज हैं। तो क्या समझाया है, एनीथिंग रिलेटेड टू अर्थ, कुछ भी जो धरती से रिलेटेड है, जमीन से रिलेटेड है, कुछ भी ऐसा जो अर्थ, जिसका लेना देना अर्थ से है, धरती से है, जमीन से है, तो वो अर्दी है। वहां पर अर्थ बोलेंगे, यहां पर अर्दी बोलेंगे। वहां पर अर्थ और यहां पर अर्दी, दा बोल रहा हूं मैं, अर्दी प्यारे बच्चों। एनीथिंग रिलेटेड टू अर्थ, कुछ भी जो जमीन से रिलेटेड है। अब पर्सन डाउन टू अर्थ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। काफी जो हम्बल है, जो डिसेंट है, एक ऐसा पर्सन जो बहुत विनम्र है, अर्दी बोलते हैं ना, डाउन टू अर्थ है, तो वही क्या, अर्थ, अर्दी।
और टू बी रफ, और कई बार रफ होना, खुदरा होना, ठीक है, मैनर में रफ होना या फिर किसी सरफेस का रफ होना। तो सबसे पहले सॉइल्ड मडी, सॉइल्ड मडी, ठीक है, एनीथिंग रिलेटेड टू अर्थ, तो कैसा है, सॉइल्ड है, मडी है। अनरिफाइंड, अब रफ का देखिए, रफ के लिए अनरिफाइंड है, कोर्स है, इंडिसेंट है, क्रास है, रफ है, ये इसके लिए हो गया। Someone down to earth, someone down to earth, ये इसके लिए हो रहे हैं। Someone down to earth synonym क्या हो गया, मॉडेस्ट हो गया, पोलाइट हो गया, डिसेंट हो गया, लर्न्ड हो गया, सोफिस्टिकेटेड। एक ही वर्ड के इतने सारे मीनिंग बनते हैं। हम्बल हो जाएगा, हम्बल, डिसेंट है, हम्बल है, पोलाइट है, विनम्र है, हर किसी से अच्छे से पेश आता है। सो एक ही वर्ड के अलग-अलग मीनिंग है। ऐसे वर्ड्स पैसेजेस में हमें बहुत परेशान करते हैं। अर्दी, कुछ भी ऐसा जो धरती से रिलेटेड है। Earthy, a person who down to earth, एक ऐसा पर्सन जो बहुत हम्बल है, पोलाइट है, डाउन टू अर्थ है। और किसी चीज का रफ होना, खुदरा होना, पर्सन का या उसके मैनर का। तो सॉइल्ड मडी, ठीक है, सॉइल्ड मतलब क्या, मिट्टी से बना हुआ अर्दी है तो क्या, मिट्टी से मडी, ठीक है। अच्छा, रफ के लिए अनरिफाइंड, कोर्स, इंडिसेंट, क्रास और रफ, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। ये वर्ड आजकल आ रहे हैं प्यारे बच्चों पेपर में। कोर्स है और रफ है। और someone who is down to earth यानी मॉडेस्ट है, डिसेंट है, पोलाइट है, हम्बल है, सोफिस्टिकेटेड है। नोट करें, एक ही वर्ड को अलग-अलग तरीके हमें पैसेज में समझ में आना चाहिए कि कब रफ की बात हो रही है, कब पोलाइट की बात हो रही है। तो इसलिए ऐसे वर्ड्स बहुत ज्यादा वहां पर हमें परेशान करते हैं और बहुत जरूरी है हमारे लिए। तो नोट कर लें सारे बच्चे, छोड़ना नहीं है एक भी बच्चों को। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सब बच्चे, सब बच्चे नोट कर लेंगे, सभी बच्चे, एक भी बच्चे इसको छोड़ना नहीं है। अर्दी, तो anything related to the earth, earth से, धरती से रिलेटेड है कोई चीज, a person who down to earth है, पोलाइट है, हम्बल है, मॉडेस्ट है, डिसेंट है, और कुछ भी ऐसा जो रफ है, ठीक है। Yesterday they behaved us in an earthy manner. देखिए कैसे, जैसे कैसे आ जाएगा पेपर में, yesterday he behaved us in an earthy manner. तो कल मुझसे मुझने उससे मुझने उसने मुझसे बहुत ही रूड तरीके से बात की, रफ तरीके से बात की, ठीक है। तो इस तरीके से भी आ सकता है। चलिए अगले वाले पर चलते हैं, नेक्स्ट वाले पर चलते हैं।
नोट्स बनाना बहुत जरूरी है, हंड्रेड परसेंट प्यारे बच्चों। सुबह छह बजे वाली class अटेंड करें, नोट्स बनाएं तो आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, आपकी वोकैब, ठीक है, रीडिंग वाला जितना भी पार्ट होता है, Cloze Test होता है, जो भी चीजें होती हैं, सबका सब पर आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। ऑडेशियस अच्छा वर्ड है, बहुत आता है पेपर में, ऑडेशियस। सब बच्चे सेशन को लाइक करेंगे, है ना, सभी बच्चे भाई सेशन को लाइक कर देंगे। परमजीत आ जाओ भाई, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, फटाफट आओ। सो ऑडेशियस का मतलब होता है बहादुर, ठीक है, जो डरता नहीं है, जो निडर है, जो निडर है, बहादुर है, जिसके अंदर डर नहीं है। सो ऑडेशियस का मतलब बोल्ड, बोल्ड डेयरिंग, ठीक है, बहादुर लिख लो, बहादुर, उससे ज्यादा समझ में आएगा। तो कोई जो बहादुर है, ठीक है, जो निडर है, बोल्ड है, डेयरिंग है, इंट्रेपिड, ये वर्ड बहुत आ रहा है पेपर में आजकल। इंट्रेपिड का मतलब होता है फियरलेस, ठीक है, ब्रेव है, करेजियस है, प्लकी है, स्पंकी है, वैलिएंट है, गैलेंट है। Someone who is daring, someone who is bold, someone who is audacious, जो बहुत बहादुर है, डेयरिंग है, intrepid, very very important word, पक्का फंस जाएगा एग्जाम में। फियरलेस है, ब्रेव है, करेजियस है, प्लकी है, स्पंकी है, वैलिएंट है, वेलरसम भी हो सकता है, वेलरसम भी हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा वेलरसम, ठीक है। फियरलेस बहुत अच्छा वर्ड है, बहुत आता है पेपर में। सर आप बहुत अच्छे हो परमजीत, तुम लोग अच्छे हो भाई, ठीक है, तुम लोग अच्छे हो, सुबह सुबह ध्यान से पढ़ रहे हो, अच्छे से पढ़ रहे हो, मेहनत कर रहे हो, तो तुम लोग अच्छे हो। Good morning Amit, good morning Gaurangi Kaushik ji, good morning. आओ फटाफट, सुबह छह बजे हर रोज जरूर जरूर लगाना ये सेशन, ठीक है, आपको बहुत बहुत फायदा होगा वोकैब में, रीडिंग में, लिखने में, बोलने में, समझने में, क्योंकि वोकैब बहुत जरूरी होती है प्यारे बच्चों, ठीक है। लविंग नेचर, चलिए आइए लिखे सारे वर्ड। तो क्या कह रहा है, इनिशियली लुक्ड ऑड, शुरुआत में कैसा लगा, ऑड लगा, अजीबो गरीब लगा, but it was an audacious decision, लेकिन अंत में कैसा प्रतीत हुआ कि भाई ये बहुत बहादुरी वाला डिसीजन था, निर्णय था। लिख लिए सारे वर्ड्स। चलिए पैसेज करेंगे, पैसेज फटाफट लिख लो, फटाफट, पैसेज इंपॉर्टेंट पैसेज है। इसके लिए एक अच्छा एंटोनिम वर्ड मैं बता देता हूं प्यारे बच्चों, पेपर में बहुत आता है, पुसिलैनिमस, जिसका मतलब है डरपोक। लिख लें, एंटोनिम लिख लें, आते हैं पेपर में। पुसिलैनिमस जिसका मतलब है डरपोक, कैवर्ड हो जाएगा ना, टेमिड, ध्यान रखना एंटोनिम वर्ड बता रहा हूं, एंटोनिम। कॉय, शाय, हेजिटेंट, जो घबराता है, जो डरता रहता है, जो घबराता है। तो ये सारे वर्ड एंटोनिम हैं, ऑपोजिट वर्ड भी लिखे हुए हैं वहां पर, लिख लो, या तो उनमें से आते हैं, इनमें से आते हैं, पेपर में पक्का फंसते हैं। टिमिड है, कॉय है, शाय है, है ना, पुसिलैनिमस इंपॉर्टेंट वर्ड है, तो डरपोक हो जाएगा उसका मतलब, डरपोक। तो एक दूसरे का ऑपोजिट हो जाएंगे। जरूर जरूर नोट कर लें, छोड़ना नहीं है दोस्तों, एक भी वर्ड छोड़ना नहीं है। <coughs> नोट्स बनाएं। चलिए बहुत बढ़िया, फटाफट नोट कर लें सारे वर्ड। उसके बाद पैसेज करेंगे, जबरदस्त पैसेज है आपका आज, बढ़िया पैसेज लगाएंगे। Done everybody? Very good morning sir, Neha, glad to have this lecture for beginners to gain knowledge from basics to of the subject. क्या बात है, बहुत बढ़िया, thanks a lot Neha. चलिए आइए चलते हैं। I hope सब बच्चों ने नोट्स बनाए हैं, बना रहे हैं। पैसेज शुरू करते हैं, हर रोज वोकैब भी करेंगे, रीडिंग भी करेंगे, ठीक, कुछ भी नहीं छोड़ने वाले, ठीक है, कुछ भी नहीं छोड़ने वाले। थोड़े दिन लगातार हो क्लास में, रेगुलर रहो, फिर देखो आपको कितना फायदा हो जाएगा प्यारे बच्चों। Children are looked upon, children are looked upon by Indians as the gifts of God. किसी बच्चों को पता है लुक अपॉन फ्रेजल वर्ब होती है, इसका क्या मतलब होता है प्यारे बच्चों? दोस्तों ये जो लुक अपॉन है ये एक फ्रेजल वर्ब है, इसका क्या मतलब है? कह रहा है children are looked upon. Phrasal verb बहुत सारी इंपॉर्टेंट है, करेंगे इसी वाली क्लास में, ठीक है। Look upon, look out, look after. Now look upon अगर पता है तो एक बार कमेंट करें, what do you understand by this phrasal verb look upon? पता है तो बताओ, नहीं पता क्वेश्चन मार्क लगाओ, नहीं पता क्वेश्चन मार्क लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है, मैं समझाऊंगा प्यारे बच्चों यहां से। और सब बच्चे सेशन को लाइक कर दो भाई, है ना, सब बच्चे सेशन को लाइक करेंगे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात। लुक अपॉन का मतलब होता है कंसीडर करना, मानना किसी चीज को, कंसीडर करना। लिख लो, अच्छा वर्ड है कंसीडर करना। लुक अपॉन का मतलब है दोस्तों, ये फ्रेजल वर्ब होती है। लुक आफ्टर का मतलब क्या होता है? देखभाल करना। लुक आफ्टर मतलब देखभाल करना, ठीक है। लुक फॉर का मतलब सर्च करना, लुक आउट का मतलब सर्च करना, लुक अपॉन का मतलब कंसीडर करना, मानना। तो children are looked upon by Indians as the gifts of God, भगवान का दिया हुआ गिफ्ट मानते हैं बच्चों को। एंड दे कॉन्स्टिट्यूट, अब कॉन्स्टिट्यूट का मतलब कंप्राइज, Comprise about 36% of the Indian population, यानी 40% के आसपास, 36% के आसपास जो पॉपुलेशन जो है वो बच्चों की है, वो बच्चों की है। गुड मॉर्निंग सर, जोहार, लेट हो गए प्यारे बच्चे आप, ठीक है। हाउएवर, हालांकि it is a national shame, एक राष्ट्रीय शर्म की बात है। क्या शर्म की बात है? दैट अ कंसीडरेबल मतलब remarkable important number of them still suffer from malnutrition, जिसको हम क्या बोलते हैं, कुपोषण, पॉवर्टी गरीबी, डिजीज, डिसीज यानी डिजीज क्या, यानी बीमारी, क्रूल एक्सप्लॉइटेशन। एक्सप्लॉइटेशन कोई बच्चा बताए क्या होता है? एक्सप्लॉइट करना क्या होता है? एक्सप्लॉइट, दोस्तों ये वर्ड पता होगा, बताओ एक्सप्लॉइट करना क्या होता है? What is called exploitation और एक्सप्लॉइट? सब बच्चे, सब बच्चे, सब बच्चे। राहुल बहुत बढ़िया, ऊपर देखना नहीं जसवंत, फ्रेजल वर्ब है भाई, ऊपर देखना नहीं दोस्त। Kuldeep good morning, good morning. तो बताएं एक्सप्लॉइट का क्या मतलब? एक्सप्लॉइट नहीं पता, सिंपल क्वेश्चन मार्क लगा दिया करो, है ना। सब बच्चे, सब बच्चे। बॉम्ब ब्लास्ट, बॉम्ब ब्लास्ट नहीं भाई, ठीक है, वो एक्सप्लोड होता है, explode, E X P L O D E. Exploit का मतलब होता है मिसयूज करना, मिसयूज करना, ठीक है, एक्सप्लॉइट करना, शोषण करना, हिंदी में लिखो शोषण करना, शोषण करना, शोषण करना, मिसयूज करना, अब्यूज करना। अब्यूज, अब्यूज का मतलब गाली बकना नहीं होता सिर्फ, अब्यूज का मतलब किसी को मिसयूज करना। तो क्या कह रहा है यहां पर? It is a national shame that a considerable मतलब huge large massive number of them still अभी भी सफर कर रहे हैं, फ्रॉम परेशान हो रहे हैं किस चीज से? कुपोषण से, लिख लेंगे बहुत अच्छे अच्छे वर्ड हैं, पॉवर्टी से, बीमारी से, या क्रूल एक्सप्लॉइटेशन यानी उनका गलत तरीके से फायदा उठाया जाता है, वो मिसयूज किया जाता है, उनको अब्यूज किया जाता है, थ्रू फोर्स्ड लेबर, जबरदस्ती उनसे बाल मजदूरी करवाई जाती है। एंड वर्स्ट ऑफ ऑल, और सबसे बुरा इसमें क्या है? इलिटरेसी, है ना, निराक्षरता, यानी पढ़ने लिखने का चांस उनको ना मिलकर। अभी भी बहुत जगह है गांव वगैरह में, बाकी जगह है ना, या फिर अभी भी बहुत सारे ऐसे एरिया में बहुत सारे छो, ए छोटू चाय लेकर आ, ठीक है, छोटू कपड़ा मार, आपने देखा होगा बेचारे छोटे छोटे बच्चे काम करते हैं। लार्ज सम्स ऑफ मनी, बहुत सारा पैसा, are allocated and spent, spend की सेकंड फॉर्म लिखी हुई है, खर्च किया जाता है एवरी ईयर, हर साल, in India and at international seminars, Bharat में भी और बड़े बड़े जो अंतरराष्ट्रीय सेमिनार्स हो रहे हैं वहां पर भी दुनिया भर का पैसा खर्च किया जाता है। कहां पर खर्च किया जाता है? एंड कॉन्फ्रेंसेस दैट फोकस, जो ध्यान दे रही हैं, अटेंशन दे रही हैं, ऑन द प्लाइट। देखिए ये फंस गया ना वर्ड। अब मैं हमेशा कहता हूं कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का ज्यादा लेना देना जो होता है वो वोकैब से होता है, इसमें ग्रामर, नाउन, प्रोनाउन का लेना देना नहीं है, ठीक है। RC क्यों नहीं आता? क्योंकि हमें जहां पर भी वर्ड मतलब ऐसा आ जाएगा वर्ड जो हमें पता नहीं है, RC हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। नाउ किसी बच्चे को पता है प्लाइट क्या होता है? सब बच्चे सेशन को लाइक कर दें भाई। व्हाट इज कॉल्ड प्लाइट? हाँ लिखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसका मतलब दुर्दशा, बैड कंडीशन। दुर्दशा कैसे लिखते हैं यार, हिंदी बहुत टफ है भाई। अच्छा मुझे बता देना कमेंट में मैंने सही लिखा है गलत लिखा है। दुर्दशा ऐसे लिखा जाएगा, दुर्दशा। हिंदी हमारी मातृभाषा हमें बहुत प्यारी है, ठीक है, ऐसा नहीं है हिंदी भी सीखनी है। सो दुर्दशा, बैड कंडीशन, ठीक है, बैड कंडीशन, प्लाइट। तो आगे देखो क्या कह रहा है, ऐसी ऐसी जो that focus on the plight, on the bad condition of children, but many of them continue to lead a miserable life. वही बुरा जीवन, ठीक है, सॉरोफुल लाइफ जीने को मजबूर है, दुखों से भरी जीवन जो है मजबूर है, परेशानियां, दिक्कतों से, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हेल भी हो जाएगा, हेल हो जाएगा, डिफिकल्टी हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा डिफिकल्टी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, अच्छी कोशिश कर रहे हैं और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। आगे देखते हैं क्या कह रहा है। द वर्स्ट, देखिए इधर गुड, बेटर और फिर होता है बेस्ट, है ना, एडजेक्टिव्स हैं, डिग्री होती है, positive, comparative, superlative. Positive, comparative, superlative. Positive क्या करती है? किसी नाउन को आके मॉडिफाई करेगी उसको, he is a good boy, boy he is a bad boy, ठीक है। बेटर क्या करेगी? दो चीजों को कंपेयर करेगी, और जो आपकी बेस्ट है यानी कंपैरेटिव डिग्री दो चीजों को कंपेयर करती है, और सुपरलेटिव डिग्री दो से ज्यादा चीजों का जब कंपैरिजन होता है तब इस्तेमाल होता है। इसी तरीके से बैड वर्स और वर्स्ट। लिख लेना, ये सब चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं दोस्तों। ये हो गया आपका पॉजिटिव डिग्री, ये वाली सुपरलेटिव सॉरी कंपैरेटिव डिग्री, और ये हो गया सुपरलेटिव डिग्री। ये क्या करती है, किसी नाउन में आकर उसका मीनिंग को मॉडिफाई करती है। ये दो नाउन को आपस में, नाउन प्रोनाउन को आपस में कंपेयर करेगी, और ये दो से ज्यादा के लिए इस्तेमाल होती है। तो यहां पर क्या कह रहा है, the worst yet wide spread, जो सबसे बुरी है लेकिन जो सबसे ज्यादा फैला हुआ है, फॉर्म ऑफ चाइल्ड एक्सप्लॉइटेशन, बच्चों का जो जो क्या बोल रहे हैं उसको, वो हो रहा है, शोषण हो रहा है, इज चाइल्ड लेबर। जो सबसे बुरा एक्सप्लॉइटेशन इनमें से वो कौन सा है, ठीक है, बाल मजदूरी। The economically economically backward classes, जो बेचारे मतलब रुपए पैसे से अभी पिछड़े हुए हैं, believe that more hands bring in more resources, यानी जितने ज्यादा बच्चे होंगे, जितने ज्यादा लोग होंगे, उतने ज्यादा पैसा हम कमा सकते हैं। दस इस प्रकार से they give birth to four to five children, चार से पांच बच्चे वो पैदा कर देते हैं, पैदा होते हैं। हु इवेंचुअली, इवेंचुअली का मतलब होता है at last, finally, at last finally, अच्छा वर्ड है इवेंचुअली, अंत में या अंततः। सो दस इस प्रकार से they give birth to four to five children. कौन, जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड है उनके लिए दे बोल रहा है, उनके लिए बोल रहा है they give birth to four to five children who eventually remain illiterate, जो आखिरी तक, अंत तक पूरे जीवन कैसे रह जाते हैं बेचारे, निराक्षर रह जाते हैं, पढ़ाई लिखाई कर नहीं पाते। And they may even take to evil ways, बुरे रास्ते अपना लेते हैं, बुरे रास्ते अपना लेते हैं, गलत रास्तों पर निकल जाते हैं, ठीक है, चोरी जो भी करते हैं। इन दिस वे एक्सप्लॉइट, इस तरीके से जो एक्सप्लॉइटेशन है of child labour is perpetrated indirectly. Perpetrate का मतलब थोपा जाना, थोपा जाना, indirectly by the parents themselves. इसका मतलब उनको इस रास्ते पर खुद उन पेरेंट्स भेजते हैं, पढ़ाएंगे लिखाएंगे नहीं जब, ठीक है, तो क्या करेंगे एक्सप्लॉइटेशन के लिए, उनके जीवन जो है, उनके जीवन में शोषण होता रहे, इसके लिए इनडायरेक्ट तरीके से कहीं ना कहीं जिम्मेदार कौन है, उनके खुद के माता पिता, इस सोच के साथ कि ज्यादा हाथ होंगे तो ज्यादा रिसोर्स होंगे, ज्यादा कमाई होगी, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। क्लास हर रोज सुबह प्यारे बच्चे छह बजे होती है, इसमें सब चीज हम कवर कर रहे हैं, इसमें सारा का सारा आपका reading comprehension, parajumbles, cloze test, ठीक है, synonyms, antonyms, one words, idioms, phrasal verbs, सब कुछ सारा वोकैब, और उसके अलावा सारी की सारी आपको इसमें आपको रीडिंग वाला पार्ट। नाउ कंसीडर, आओ ध्यान देते हैं सम स्टैटिकल डेटा वेटा पर, डेटा पर बात करेगा रिगार्डिंग द एक्सटेंट। एक्सटेंट का मतलब है लिमिट, एक्सटेंड नहीं है, एक्सटेंड और एक्सटेंट अलग अलग चीज होती है। लिमिट, चलिए ध्यान देते हैं, नाउ कंसीडर करते हैं सम स्टैटिकल, स्टैटिस्टिकल डेटा, डाटा नहीं data, regarding the extent limit of child labour, किस तरीके से इंडिया में फैली हुई है। Of the 30 million street children, 30 million कितना, ठीक है, 30 million street children of the world, उनमें से 11 मिलियन इनहैबिट, वर्ब है यहां पर, इनहैबिट का मतलब है टू रिसाइड, टू लिव, लिख लेना ये अच्छा वर्ड है। इनहैबिटेंट होता है ना, रेजिडेंट, टू लिव और टू रिसाइड, कहीं पर रहना। तो देखिए डेटा, डेटा वगैरह में क्या बता रहा है। Now consider some statistical data regarding the extent of child labour, किस तरीके से इंडिया में फैली हुई है। Of the 30 million street children, उनमें से 11 मिलियन इनहैबिट, टोटल 30 मिलियन बच्चे जो हैं उनमें से 11 मिलियन जो हैं रहते हैं कहां पर, सड़कों पर। 30 मिलियन के आसपास बता रहा है कि पूरे वर्ल्ड में बच्चा जो है, बच्चे जो हैं सड़कों पर रहते हैं, उनमें से 11 मिलियन, आधा तो भारत ने ही मतलब योगदान दे दिया। द इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जो है, जो अंतर्राष्ट्रीय श्रम, क्या बोलेंगे, श्रम संगठन बोलेंगे, has given us some figures, उसने कुछ फिगर्स फिगर डेटा वेटा दिया है of the composition of the child labourers of different age group, अलग अलग एज ग्रुप के ना, बट विद अ राइडर, इस राइडर का वर्ड इंपॉर्टेंट है, इसका मतलब है एक्सेप्शन, यानी इन, इनके पास जो डेटा वेटा है जो कि कहां से इनको मिला है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन से मिला है, उस पर क्या कह रहे हैं, has given us some figures, figure का मतलब वही data, numbers of the composition का मतलब mixture of child labourers of different age groups, but with a rider, with an exception. With a rider का मतलब एक्सेप्शन लिख लेंगे, rider means exception, that the figures may be, may be under estimations, ठीक है, यानी कहीं ना कहीं छुपाई गई हैं, अंडर एस्टिमेटेड होती हैं। कौन सी ऐसी कंट्री है जो बताएगी भैया हमारी, हमारी उपलब्धि क्या है, हमारे यहाँ चाइल्ड लेबर ज्यादा ही हमारी उपलब्धि है, ऐसा नहीं। कौन बताएगा कोरोना में हमारे यहाँ सबसे ज्यादा डेथ्स हुई हैं। तो क्या करते हैं, आपको पता है डेटा फजिंग होता है, है ना, डेटा को छुपा लेते हैं। तो क्या कह रहा है, 1/3 ऑफ द चिल्ड्रन, एक तिहाई बच्चे, who are less than 16 years of age, जो 16 साल से छोटे हैं, in our country are engaged, engaged का मतलब है बिजी हैं, in child labour all over the world. बताओ इतना बुरा हाल है, इतना एक तिहाई बच्चे, एक तिहाई बच्चे अभी भी चाइल्ड लेबर में लगे हुए हैं, चाइल्ड लेबर में लगे हुए हैं, बाल मजदूरी में बेचारे मजबूरी में लगे हुए हैं, मजबूरी में उनको बाल मजदूरी करनी पड़ती है। So this is the plight, this is the plight of our country, this is the plight of children in our country. ठीक है, चलें आगे।
आगे देखते हैं। पुअर चिल्ड्रन, गरीब बच्चे भारत में, in India in both the rural and urban areas. Rural का मतलब क्या? ग्रामीण, और अर्बन का मतलब क्या? शहरी। जो शहरी एरिया, जो शहर में रहते हैं या फिर गांव में रहते हैं, वर्क एट अ टाइम, ऐसे समय पर काम करते हैं when they are supposed to be in the schools. जब काम उन्होंने कब करना पड़ रहा है? जब उनको स्कूल में होना चाहिए, उनको पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए, तब बेचारे वो चाइल्ड लेबर का पार्टिसिपेट कर रहे हैं। Laying foundation of their careers, है ना, स्कूल में तो फाउंडेशन पड़ता है। लेइंग का मतलब <coughs> फाउंडेशन बनाना, ऑफ their careers, career नहीं करियर। पॉवर्टी गरीबी, इलिटरेसी यानी निराक्षरता, एंड सोशल बैकवर्डनेस सामाजिक रूप से पिछड़ापन उनके, उनके पेरेंट्स का, माता पिता का, एंड इनकॉम्पिटेंट जो कहीं काम नहीं आना, ठीक है, जो यूजलेस है, जो यूजलेस है, फ्रूटलेस है, लिख लो, ये अच्छा वर्ड है प्यारे बच्चों, इनकॉम्पिटेंट, ठीक है, जिसका कोई, जो आगे जाकर कहीं यूजलेस रह जाएगा, फ्रूटलेस है। तो एजुकेशन सिस्टम ऐसा जो है, एंड अदर कंपेलिंग फैक्टर्स, और जो ऐसे फोर्सिंग, कंपेल करने वाले, फोर्स करने वाले फैक्टर्स हैं, them to carry a heavy burden on their frail and tender. बहुत अच्छे अच्छे वर्ड्स हैं भाई, ठीक है। फ्रेल का मतलब वीक है, ठीक है। इमैसिएटेड वर्ड समझाया था आप लोगों को, कमजोर, जो बहुत ज्यादा कमजोर है, इमैसिएटेड है, वीक है, थिन है, है ना। पेल वर्ड आपको समझाया था, अच्छा पैसेज था। और टेंडर का मतलब होता है सेंसिटिव, सेंसिटिव, मुलायम, माइल्ड। अच्छे वर्ड्स हैं दोस्तों। हम पैसेज हमारे क्यों गलत हो जाते हैं? क्योंकि हम क्या करते हैं वहां पर, हमें वोकैब नहीं आ रही होती है। The more you read the more you learn. तो इस तरीके से क्या कह रहा था, देखिए फिर से देखते हैं, यहां से देखते हैं। पॉवर्टी गरीबी, इलिटरेसी निराक्षरता, and social backwardness of, of parents, इन बच्चों के माता पिता का सामाजिक रूप से पिछड़ापन होना, है ना, मेन स्ट्रीम में ना होना, एंड इनकॉम्पिटेंट का मतलब useless educational system and other compelling factors, और जो इस तरीके के जो फैक्टर्स हैं फोर्स करते हैं माता पिता को to carry a heavy burden on their frail, भाई उठाने किनको, माता पिता किस पर डाल देते हैं, बेचारे छोटे छोटे बच्चों पर। फ्रेल का मतलब वीक है, इमैसिएटेड है, थिन है, पेल है, कमजोर। टेंडर का मतलब सेंसिटिव, माइल्ड शोल्डर्स पर। लिख लेंगे, एक भी वर्ड छोड़ना नहीं है। तो बढ़िया पैसेज था।
अच्छा पैसेज था इस तरीके से सारा का सारा। तो दोस्तों हर रोज सुबह छह बजे जरूर जरूर लगाइए class Vocabmania, ठीक है। एक चीज मैं आपको फिर से बता दूं, आज से, आज से इस चैनल पर zero to hero foundation batch शुरू कर रहे हैं रात को दस बजे। Zero to hero foundation batch, ठीक है। अभी दो हज़ार इक्कीस के आपको जो भी एग्जाम देने हैं, ssc देना है, बैंकिंग देना है, रेलवे देना है, डिफेंस देना है, जो भी एग्जाम देने हैं आपको, है ना, या फिर आपको ssc का कोई भी एग्जाम देना है, mts है, जीडी है, सीजीएल है, सीपीओ है, कोई भी एग्जाम, तो आज से प्यारे बच्चों zero to hero foundation batch wifistudy पर रात को दस बजे, रात को दस बजे जरूर जरूर ये class लगाना, बिल्कुल जीरो से ग्रामर आपको समझ में आएगी, ठीक है। और शाम को सात बजे ssc गुरु चैनल पर वन थाउजेंड most important questions की सीरीज चालू है, तो हर रोज class लगाएं प्यारे बच्चों जबरदस्त तरीके से। अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर Ravi Singh नाम से मेरी प्रोफाइल है प्यारे बच्चों, वहां पर फॉलो कर लीजिए मुझे, ठीक है। अभी के लिए इतने रखते हैं, अभी के लिए इतने रखते हैं। अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर भी फॉलो कर लें। चलिए, तो इसी तरीके से मन लगाकर पढ़ते रहो, अच्छे से सीखते रहो प्यारे बच्चों, अपना हंड्रेड परसेंट दो, ठीक है। चलिए अभी के लिए इतने रखते हैं। Thanks a lot प्यारे बच्चों, मिलते हैं आज रात को दस बजे wifistudy पर। Zero to hero foundation batch शुरू कर रहे हैं दस बजे रात को।